नमस्कार दोस्तों, पिछले महीने यानी कि जनवरी 2023 में दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर के बीच एक मुद्दा चल रहा था। वैसे तो मुद्दे बहुत चलते रहते हैं, लेकिन ये मुद्दा जो मैं बात करने जा रहा हूँ ये काफ़ी लाइमलाइट में था। मुद्दा था दिल्ली सरकार कुछ टीचर्स को या प्रिंसिपल्स को स्कूल के उन्हें फिनलैंड ट्रेनिंग के लिए भेजना चाहती थी और एलजी साहब ने कुछ ऑब्जेक्शन लगा करके कुछ क्लैरिफिकेशन उन्होंने जाने जाननी चाहिए दिल्ली सरकार से, तो फाइल वापस उन्होंने भेजी और उसमें ये कहा गया कि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस इस तरह की जो फॉरेन ट्रेनिंग प्रोग्राम जो कि पास्ट में कंडक्ट किए गए हैं, टीचर्स को पहले भी भेजा गया है, तो उनका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कंडक्ट किया जाना चाहिए so as to assess the cost effectiveness of such program. यानी कि कुछ टेंजिबल आउटकम ऐसी पास्ट ट्रेनिंग से कुछ निकले हैं। अब निकले हैं तो क्या निकले हैं, तो यानी कि जो टीचर्स या प्रिंसिपल जो पहले आज से पाँच साल पहले, छः साल पहले विदेश ट्रेनिंग लेकर के आए हैं, उन्होंने ज़मीन पर कुछ ऐसा काम किया जिससे कि कुछ गुणवत्ता में सुधार हुआ हो एजुकेशन की, यानी कि टेंजिबल आउटकम, टेंजिबल आउटपुट जिसे हम बोल सकें। तो इसमें अपने पत्र में या फाइल में एलजी साहब ने कुछ फैक्ट्स भी, कुछ डेटा भी प्रोवाइड किया दिल्ली के एजुकेशन मॉडल को लेकर के। जैसे एलजी साहब ने ये फैक्ट हाईलाइट किया कि 2012-13 में जो एवरेज अटेंडेंस थी स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में, वो लगभग 71 परसेंट के आसपास थी स्टूडेंट की एवरेज अटेंडेंस, जो कि सात साल के बाद 2019-20 में वो 60 परसेंट पे आ गई। यानी कि सात साल में एवरेज अटेंडेंस जो गवर्नमेंट स्कूल में वो आपकी 11 परसेंट कम हो गई। इसी तरह से एक मुद्दा उन्होंने उठाया कि तेरह चौदह में जो एनरोलमेंट था गवर्नमेंट स्कूल में स्टूडेंट्स का वो लगभग सोलह लाख था, सिक्सटीन लाख, और 2019-20 में यानी कि 19-20 में ये 15 लाख के आसपास आ गया। तो पिछले सात या आठ साल में एक लाख एनरोलमेंट कम हो गया, जबकि पॉपुलेशन तो दिल्ली की बढ़ती जा रही है, लेकिन एनरोलमेंट गवर्नमेंट स्कूल में कम हो गया। इसी तरह से उन्होंने एक और मुद्दा हाईलाइट किया कि तेरह साइट पिछले आठ साल में डीडीए ने दिल्ली सरकार को अलॉट अलॉट की नए स्कूल बनाने के लिए, लेकिन कोई स्कूल अभी तक नया नहीं बना।
इसी तरह उन्होंने कहा कि कुछ अपग्रेड किए गए हैं कुछ क्लासरूम्स कुछ स्कूलों में, और कुछ टॉयलेट्स को भी काउंट कर दिया गया है कि भाई हमने ये भी क्लासरूम अपग्रेड कर दिए। तो एक और उन्होंने बड़ा इम्पोर्टेंट मुद्दा इस पत्र में उठाया कि क्लास ट्वेल्व में लगभग दो लाख इकतीस हज़ार स्टूडेंट अनरोल थे, जो कि लेकिन इस दो लाख इकतीस हज़ार स्टूडेंट्स में से जो साइंस और मैथ के स्टूडेंट थे वो मात्र इक्कीस हज़ार तीन सौ चालीस थे, यानी कि less than ten percent of the total students in class twelve they were studying science और मैथ। तो ऐसे हालत में आप कहाँ से साइंटिस्ट या डॉक्टर या इंजीनियर बनाएंगे बच्चों को, ये भी उन्होंने हाईलाइट किया। भाई कम से कम एक चौथाई या एक तिहाई सीट तो होनी चाहिए जो साइंस बच्चों को साइंस से पढ़ा सकें, जिसमें मैथमेटिक्स, बायोलॉजी वगैरह आ जाती है। तो अगर ऐसा नहीं है, केवल 10 परसेंट बच्चों को भी आप साइंस और मैथ नहीं पढ़ा पा रहे, तो आप इमेजिन कर लीजिए कहाँ से भविष्य में डॉक्टर जिसकी की बहुत शॉर्टेज है हमारे देश में, तो कहाँ से बन पाएंगे। उसके बाद काफ़ी मुद्दा उठा कि दिल्ली चीफ मिनिस्टर ने वो कुछ दिल्ली विधानसभा का स्पेशल सेशन बुलाया, उसमें काफ़ी अमर्यादित भाषा का प्रयोग किया दिल्ली लेफ्टिनेंट गवर्नर के लिए, जो कि उचित नहीं था किसी भी दृष्टि से एक पढ़े लिखे चीफ मिनिस्टर के लिए। तो आज मैं खैर अब एलजी साहब ने जो मुद्दे उठाए, मैं नहीं जानता उसमें कितनी सच्चाई है या है भी तो कितनी है, या या ये सच है। अगर ये सच है तो ये वाकई ऐसे केस में जो हम ये कह सकते हैं कि भाई बाहर जो ये फॉरेन ट्रेनिंग लेकर के जो टीचर्स आते हैं या प्रिंसिपल जाते हैं, तो वो कुछ गुणवत्ता इम्प्रूव कर पाए एजुकेशन की, तो ये एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है इस पर, फॉरेन ट्रेनिंग्स पर। तो मेरा ये मानना है कि बेनिफिट कॉस्ट एनालिसिस जो एलजी साहब ने कहा कि यहाँ कंडक्ट, यहाँ पे एक, एक find benefit cost analysis conduct की जानी चाहिए ऐसी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के लिए, तो इस तरह की ट्रेनिंग प्रोग्राम तो बाकी सर्विसेज में भी ये सब किया जाना चाहिए। ये एक बड़ा अच्छा मुद्दा उन्होंने उठाया है। कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस भी कह दिया जाता है या बेनिफिट कॉस्ट एनालिसिस भी कहा जाता है, कह दिया जाता है, यानी कि कॉस्ट कितनी लगी है आपकी और उसके प्रोपोर्शनेटली बेनिफिट्स हमें कितने मिले हैं, benefits in terms of tangible outcome, जो उनको हम मेजर कर सकें, क्वांटिफाई कर सकें ज़मीन पे।
देखिए, सरकारी खर्चे पे घूमना फिरना तो बहुत अच्छा लगता है। आप क्लर्क से लेकर के सेक्रेटरी ऑफ द डिपार्टमेंट को किसी को बाहर भेज दीजिए विदेश में, वो बहुत खुशी खुशी चला जाएगा। हर कोई सरकारी खर्चे पे घूमना चाहेगा। लेकिन मेरा ये मानना है इसमें कि चाहे कोई भी क्षेत्र ले लें, हमारे ही देश में बेस्ट प्रैक्टिसेस हर क्षेत्र में मिल जाएँगी। चाहे हम एग्रीकल्चर ले लें, हॉर्टिकल्चर ले लें, टूरिज्म ले लें, फॉरेस्ट्री ले लें या एजुकेशन सेक्टर ले लें, बेस्ट प्रैक्टिसेस हर जगह मिल जाएँगी। और वो बेस्ट प्रैक्टिसेस हमें हमारे ऑफिसर्स को, ब्यूरोक्रेट्स हों या पॉलिटिशियंस हों या काउंसलर्स हों या टीचर्स हों, प्रिंसिपल्स हों, उन्हें उन बेस्ट प्रैक्टिसेस से अवगत कराया जाना चाहिए। वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा बनिस्बत कि आप फ़ौरन आप उन्हें भेजें इतना खर्च करके। मैं एक, एक दो एग्जांपल लेना ए, से क्लियर करता हूँ कि जैसे इंदौर सिटी को ले लीजिए, मध्य प्रदेश। इंदौर सिटी जो है स्वच्छ सिटीज़ में in the matter of cleanliness वो पिछले पाँच छः साल से नंबर वन आ रहा है इंडिया में। तो जितने म्यूनिसिपल काउंसिलर्स हैं इंडिया के और शहरों के, तो उन्हें वहाँ भेजा जाना चाहिए कि भाई इंदौर में ऐसी वहाँ की म्यूनिसिपैलिटी क्या स्टेप्स ले रही है, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी क्या स्टेप्स ले रही है जिससे इंदौर इतना नंबर वन आ रहा है। तो इंदौर का एग्जाम मॉडल जो है वो और जगह अडॉप्ट किया जा सकता है। इसी तरह से प्रोग्रेसिव फार्मर्स, हर स्टेट में हमारे प्रोग्रेसिव फार्मर्स मिल जाएंगे। मोदी साहब भी अपने मन की बात में इन प्रोग्रेसिव फार्मर्स का अक्सर जिक्र करते रहते हैं। तो प्रोग्रेसिव फार्मर्स के पास बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज हैं बताने के लिए और फार्मर्स को, एग्रीकल्चर के जो ऑफिसर्स हैं उन्हें बताने को, तो वो एक एग्जाम्पल है। तो इस तरह से आप कोई भी एक क्षेत्र उठा करके देख लीजिए, टूरिज्म में इस तरह से इको टूरिज्म पकड़ लीजिए, फॉरेस्ट्री को सेक्टर को पकड़ लीजिए, तो हर क्षेत्र में इस तरह की बेस्ट प्रैक्टिसेस हमारे यहाँ मिल जाएंगी जिनका कि हमें फ़ायदा उठाया उठाना चाहिए। इसके बावजूद भी अगर कोई सरकार, ये स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट समझती है कि भाई आपके जो फॉरेन रिसोर्स पर्सन उनको यहाँ उनका उनको उनका जो एक्सपीरियंस है वो शेयर किया जाना चाहिए हमारे ऑफिसर्स के साथ या टीचर्स के साथ या ब्यूरोक्रेट्स हैं या फिर पॉलिटिशियंस हैं, काउंसलर्स हैं उनके साथ, तो ऐसे रिसोर्स पर्सन को हम यहाँ अपने यहाँ बुला सकते हैं और मुश्किल से आपका एक चौथाई बजट खर्च होगा जो कि आप वहाँ जा कर के फ़ौरन में आप ले, अपने सारे लाभ लश्कर को लेके जा रहे हैं, एक चौथाई मान लीजिए चार करोड़ आपका खर्च होता है आपके सारे बोर्डिंग, लॉजिंग, वहाँ का जो फैसिलिटीज़ उन सब की पेमेंट के लिए फ़ॉरेन में, तो आपका मुश्किल से एक करोड़ भी खर्चा नहीं होगा। वहाँ के जो फ़ॉरेन के रिसोर्स पर्सनस हैं, एक है, दो है, तीन है, उनको अगर आप इंडिया में बुला करके ट्रेनिंग इम्पार्ट करा दें अगर ज़रूरी है तो तो आपका बजट भी, खर्चा भी कम हो जाएगा। और जहाँ तक एजुकेशन सेक्टर की बात है, देखिए बहुत सारी ऐसी हमारी प्रायोरिटीज़ हैं जो कि पहले एड्रेस की जानी चाहिए। हमारे एजुकेशन सेक्टर में जो टीचर्स को बाहर भेजने की बजाय या प्रिंसिपल्स को बाहर भेजने की बजाय इसके आप ग्राउंड लेवल पे आप हमें इतना काम करना अभी बाकी है जो कि इस फॉरेन ट्रेनिंग से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ज़्यादा प्रायोरिटी में आता है। जैसे नए स्कूल आपको खोलने चाहिए, आपका जैसे कि सिंपली क्लासरूम्स को आप अपग्रेड किए जा रहे हैं, उससे इतना, उससे प्रभाव थोड़ा बहुत पड़ेगा, लेकिन इतना नहीं पड़ेगा जो नए स्कूल खोलने से आपको होगा, क्योंकि जनसंख्या तो बढ़े जा रही है। आपको साइंस लैब, लेबोरेटरी, इक्विपमेंट लाने पड़ेंगे ताकि बच्चे प्रैक्टिकल कर सकें। आपके साइंस में तो सब प्रैक्टिकल्स की ही भरमार रहती है, बिना लैब के आपके बच्चे नहीं जा साइंस में आगे जा सकते। आपको अच्छे टीचर्स पे ध्यान देना पड़ेगा। आपको टीचर्स की रिक्रूटमेंट प्रोसेस में हर एक का पढ़ाने का एप्टीट्यूड नहीं होता है, तो ऐसे टीचर्स को लाइए जो जिनका थोड़ा एप्टीट्यूड टीचिंग के लिए अप्रोप्रिएट हो। एडहॉक टीचर से काम नहीं चलेगा। पक्के टीचर लगा करके उन्हें सैलरी टाइम पे दीजिए, उन्हें उन्हें धरना प्रदर्शन नहीं करना पड़े कि भाई हमें सैलरी टाइम पे नहीं मिल रही है। और जैसा मैंने कहा कि बेस्ट प्रैक्टिसेस हमारे देश में जो अवेलेबल हैं डिफरेंट स्टेट्स में, वहाँ ले जा कर के उन हमारे टीचर्स को या और ऑफिसर्स को वहाँ ट्रेनिंग दिलाई जानी चाहिए। और इस तरह से और भी बहुत सारे मुद्दे हैं स्टूडेंट्स को लेकर के, जैसे कि क्रिएटिविटी कैसे क्रिएट करनी है, कैसे डेवलप करनी है स्टूडेंट्स में, जिज्ञासा का भाव स्टूडेंट्स में, छात्रों में कैसे डेवलप करना है। और आजकल एक और बड़ी समस्या हो गई है जो कि पिछले कई सालों से हो रही है, चाहे दिल्ली हो, पंजाब हो या और उत्तर प्रदेश हो, स्टेट्स हैं, problem of drugs and drinking, आपका शराब के प्रति, बीड़ी सिगरेट के प्रति जो मोह बच्चों में पैदा हो रहा है, तो इस तरह इनसे हमें बच्चों को कैसे बचाना है। तो देखिए, सबसे बड़ा टीचर तो हमारे बच्चों के पेरेंट्स होते हैं और पेरेंट्स के बाद टीचर्स का ही नंबर आता है। तो हमारे टीचर्स को तो इसमें ज़्यादा ध्यान देना है कि भाई बच्चों को किस तरह से शराब की लत ना पड़े या ड्रग्स में वो ना उलझ जाएँ, इसके ऊपर आप ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। और बच्चे आजकल दूसरा एक और मुद्दा है सोशल मीडिया, बहुत ज़्यादा टाइम सोशल मीडिया पे बिता रहे हैं। किस तरह से उन्हें उन्हें समझाया जाना चाहिए कि आपका सोशल मीडिया ज़रूरी है, लेकिन इस पे भी लगाम लगाई जानी चाहिए कि भाई एक आधा घंटा, एक घंटे से ज़्यादा आप इस पर नहीं इसको ज़्यादा डिनोट करना चाहिए। कि हम हमारे प्रधानमंत्री जी ने अभी जनवरी महीने की आखिर में शायद सत्ताईस या अट्ठाईस जनवरी को बच्चों को एड्रेस किया था जो क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्ज़ाम में अपीयर हो रहे हैं। उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातों का ज़िक्र किया था जो कि प्रायोरिटी पे देखी जानी चाहिए सभी स्टेट गवर्नमेंट्स को। अगर हमें रियल में ही स्टूडेंट्स का, बच्चों की भलाई हम लोग चाहते हैं तो। तो ये मेरे कुछ विचार थे जो एजुकेशन सेक्टर पे हैं, जो कि प्रायोरिटी पे एड्रेस किए जाने चाहिए। उसके बाद ये सब टीचर्स को फॉरेन ट्रेनिंग भेजने का नंबर आता है। उससे पहले बहुत कुछ किया जाना बाकी है। और जो ये फिनलैंड की या सिंगापुर की बात हो रही है, जहाँ पे ट्रेनिंग के लिए टीचर्स को या और ब्यूरोक्रेट्स को भी भेजा जाता है, तो ये देश जो हैं, जैसे फिनलैंड है, ये एक स्कैंडिनेविया कंट्री कंट्रीज़ का ये एक पार्ट है। जैसे स्वीडन है, डेनमार्क है, नॉर्वे है, फिनलैंड ये है, ये कंट्रीज़ हैं, ये जाने जाते हैं अपने एक खासियत के लिए। वो खासियत क्या है? वहाँ लीस्ट करप्शन है। देखिए, एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, आप इंटरनेशनल एनजीओ कह लीजिए, रेप्यूटेड एनजीओ है, बर्लिन बेस्ड जर्मनी में। हर साल वो एक करप्शन परसेप्शन इंडेक्स निकालता है। तो जितने भी ये स्कैंडिनेविया कंट्रीज़ हैं, उसके अलावा कुछ जैसे सिंगापुर है, न्यूजीलैंड है, इन स्कैंडिनेविया कंट्रीज़ के अलावा और आपका कनाडा है, तो ये इनकी जो रैंकिंग है वो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में वो 80 से ज़्यादा है, आउट ऑफ 100, 80 परसेंट से ज़्यादा है, यानी कि वो लीस्ट करप्टेड कंट्रीज़ में आती है, जबकि हमारा देश की तो 40 से भी कम नंबर हैं आउट ऑफ 100। जो तो हम लोग अभी करप्शन से बहुत एक भारी तरीके से जूझ रहे हैं। हालाँकि प्रधानमंत्री जी बहुत सफाई करने की कोशिश तो कर रहे हैं, कितनी आगे सफलता मिलेगी तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो मेरा कहने का मतलब था ये फिनलैंड वगैरह, सिंगापुर वगैरह, इनसे हमें और कुछ सीखने को बहुत है। जैसे कि आप वहाँ के लोगों की सिविक सेंस है, इधर उधर गंदगी फैलाना, थूकना या कानून की पालना किस तरह से की जाती है, सफाई आपका पब्लिक प्लेस पे कैसे मेंटेन की जाती है, या पॉल्यूशन कंट्रोल ले लीजिए। दिल्ली हमारी one of the worst capital है सारे वर्ल्ड में as far as air pollution is concerned. Yamuna नदी का पॉल्यूशन ले लीजिए, वाटर पॉल्यूशन का मुद्दा देखना चाहते हैं तो कैसे पॉल्यूशन कंट्रोल करना है, कैसे लोगों में सिविक सेंस को बढ़ावा देना है, कैसे कानून की सही पालना करना है, चाहे रोड्स हों, पब्लिक प्लेस हो या और कोई मुद्दे हों कानून की पालना के। तो इस तरह के मुद्दे हमें उन देशों से सीखने चाहिए। तो ये वहाँ पे या ये फिनलैंड का ज़िक्र आया तो मेरे दिमाग में ये मोटी सी बात आई कि भाई फिनलैंड के और ये अदर्स क्या स्कैंडिनेविया कंट्री से तो ये सब चीज़ें हमें सीखनी चाहिए प्रायोरिटी पे। और ये जो जैसा मैंने कहा कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस तो जितनी फॉरेन trainings हम लोग करवाते हैं हमारे ऑफिसर्स को, ब्यूरोक्रेट्स को या काउंसिलर्स को बाहर भेज करके, इन सब की कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस बड़े सिंसियर तरीके से होनी चाहिए। बहुत ज़रूरी है क्योंकि मिलियंस ऑफ रुपीज़ इसमें आपके डॉलर हर साल स्पेंड होते हैं और ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस से ही हमें पता लगेगा कि भाई कॉस्ट इफेक्टिवनेस कितनी है इस तरह के प्रोग्राम्स की। ग्राउंड पे फील्ड लेवल में कुछ टेंजिबल आउटकम आ रहे हैं कि नहीं, उस क्षेत्र में कुछ सुधार हो रहा है कि नहीं। मेरा ये मानना है, मैं अपने 35 साल के भारतीय वन सेवा के अनुभव के आधार पर, तजुर्बे के आधार पर कह सकता हूँ कि मुश्किल से 10 परसेंट ही ब्यूरोक्रेट्स होंगे या बाकी, या चाहे टीचर लगा लीजिए, प्रिंसिपल लगा लीजिए या फिर पॉलिटिशियन लगा लीजिए या काउंसिलर्स लगा लीजिए। साइंटिस्ट की मैं यहाँ बात नहीं करूँगा, वो एक अलग एरिया है। लेकिन 10 परसेंट से ज़्यादा लोग आपके जो ये छोटी ट्रेनिंग में जाते हैं, वन वीक ट्रेनिंग या दस दिन की ट्रेनिंग, तो ये हार्डली दस परसेंट ही ऐसे ब्यूरोक्रेट्स होंगे या और ये काउंसिलर्स होंगे जो कि बाहर से सीख करके जो आते हैं उसे ग्राउंड लेवल में अप्लाई करते हैं। घूमना फिरना ही एक मेन मकसद रहता है। मैं इससे ज़्यादा अच्छा तो ये है कि आप जैसे कि ये देखा गया है कि पूरे बैच को भेज दिया जाता है, ऑल इंडिया सर्विस हो, चाहे सेंट्रल सर्विसेज हो या स्टेट सर्विसेज हों, तो पूरे बैच को टॉम डिक हैरी सभी कोई फॉरेन ट्रेनिंग में जा रहा है।
कैरियर इम्प्रूवमेंट के नाम पे। तो ये बहुत हद तक तो मैंने ये देखा है कि ब्यूरोक्रेट्स का इंटरेस्ट किसी और क्षेत्र में होता है, किसी और एरिया में होता है, उसे दूसरे एरिया में भेज दिया जाता है। जैसे मान लीजिए एक कोई आईएएस ऑफिसर है या स्टेट सिविल सर्विसेज का ऑफिसर है, उसका बेंट ऑफ माइंड है अर्बन और रूरल डेवलपमेंट में, उसको भेज दिया पब्लिक फाइनेंस कम ऑडिट में, तो वो बेचारा क्या करेगा। इसी तरह मान लीजिए एक फॉरेस्ट में ले लीजिए, किसी का इंटरेस्ट है forest genetics and tree breeding में, वो इसमें ट्रेनिंग चाहता है, इसमें अपने आप को डेवलप करना चाहता है अगले कई सालों के लिए, उसको भेज दिया फॉरेस्ट पॉलिसी में। इसी तरह मान लीजिए कोई वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट में जाना चाहता है, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में जाना चाहता है, उसमें उसका बेंट ऑफ माइंड है, उसमें उसका दिलचस्पी है, उसको भेज दिया फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स में। तो इस तरह से सभी को आप एक जैसी ट्रेनिंग पे भेज रहे हैं, दिलवा रहे हैं, ये भी उचित नहीं है। रादर होना ये चाहिए कि जो लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग पे ध्यान दिया जाना चाहिए। ये छोटी मोटी हफ्ता दस दिन की ट्रेनिंग से सिवाय घूमने फिरने के और बजट की बर्बादी के कुछ नहीं है। तो लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग दो, यानी कि दो महीने या इससे ज़्यादा, ये मैं लॉन्ग टर्म में ले, ले रहा हूँ, तो उसमें ऑफिसर्स को या ब्यूरोक्रेट्स हों या काउंसलर्स हों जो जाना चाहते हैं, उन्हें let them apply to reputed universities at their own level. सरकार को तो उन्हें पाँच या छः यूनिवर्सिटीज़ बता दें कि भाई ये यूनिवर्सिटीज़ हैं और इसमें ये ये एरियाज हैं ट्रेनिंग के, और आप उसमें जिसमें जाना चाहते हैं आप अप्लाई कीजिए। लेकिन वापस आने के बाद you have to apply all the skills and knowledge which you have gained, which you have uh, which you have got during the foreign training in the field, और आपको कुछ टेंजिबल आउटकम दिखाना पड़ेगा, अदरवाइज आपका प्रमोशन नहीं होगा। तो नंबर वन, मैं फॉरेन ट्रेनिंग के टोटली अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन अकाउंटेबिलिटी साथ में होनी चाहिए। एक तो ये शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग हफ्ते या दस दिन की, इससे कुछ नहीं होने वाला। Number one, every officer in a batch, Tom Dick Harry, should not be sent for the training. Officers must go for long term training. Rather, government should put more emphasis on long term training in the choice in the particular field where officer has got some interest उसको अपनी चॉइस पे ही छोड़ देना चाहिए, वही अप्लाई करे रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ में और आने के बाद उसको ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट करे और कुछ टेंजिबल रिजल्ट्स दिखाए, आउटकम दिखाए। अदरवाइज़ आपकी प्रमोशन फर्दर नहीं होगी, यानी कि अकाउंटेबिलिटी इसमें फिक्स करनी पड़ेगी। तो ये मेरे कुछ विचार थे जो मैं मैं चाहूँगा कि भाई department of personnel and training जो डीओपीटी कहते हैं भारत सरकार में, उनको इस तरह की इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए ताकि टैक्स पेयर्स का पैसा, गाड़ी कमाई का पैसा, भारत सरकार का पैसा इससे मौज मस्ती या इसे खाली घूमे घुमाई फिराई में न रहे और कुछ लोग सीख करके आएँ तो उसको अप्लाई करें ग्राउंड लेवल पे। पहली प्रेफरेंस तो होनी चाहिए कि जो अपने देश में बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उसी को ही प्रेफरेंस दी जानी चाहिए। और फॉरेन ट्रेनिंग जो है, जैसा मैंने कहा, लॉन्ग टर्म होनी चाहिए और ऑफिसर्स खुद उसको सिलेक्ट करें कहाँ जाना है और फिर आप वापस आके उसे इम्प्लीमेंट करें जो वो नॉलेज गेन करके आया है ग्राउंड लेवल पे, और उसे प्रमोशन से लिंक करना है। अगर ये नहीं होता है तो फिर गवर्नमेंट बजट या पब्लिक मनी वेस्ट करने का कोई औचित्य नहीं है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि इन जनरल में ये तो एक जनरल टॉपिक था जो कि मैंने अपने, क्योंकि पिछले साल ये फिनलैंड का, पिछले महीने ये फिनलैंड का मसला चल रहा था तो मेरे दिमाग में आया कि भाई ये बेनिफिट कॉस्ट एनालिसिस तो सारी ट्रेनिंग्स के लिए ही होना चाहिए, सिर्फ टीचर्स के लिए ही क्यों, सारे ब्यूरोक्रेट्स पे लागू होना चाहिए। तो <coughs> सॉरी, तो मेरे वीडियोज में इन जनरल वैसे पर्टिकुलरली तो उनके लिए आते हैं जो स्टूडेंट्स अपीयर हो रहे हैं डिफरेंट एग्ज़ाम्स में, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और फ़ायदा उठाइए। मैं <clears throat> मैंने अपना ईमेल आईडी भी आपने डाला हुआ है और मेरे बहुत सारे वीडियोज़ में, तो आप संपर्क करना चाहें तो मुझसे संपर्क भी कर सकते हैं। तो आज के अंक में इतना ही, नमस्कार।